Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर से आ गई हूँ आप सबके लिए एक मज़ेदार वीडियो लेके, जिसमें आप देखने वाले हैं star nozzle का एक यूज़, मतलब star nozzle को यूज़ करके हम किस तरह से एक केक की बिल्कुल नए नए एकदम नया और रॉयल लुक रॉयल लुक डालने वाले हैं हम इस केक में। तो यहाँ पे मैंने छोटा वाला star nozzle ले लिया है, बड़ा नहीं लेना है। अगर आपका केक का हाइट बड़ा हो तो आप बड़ा वाला भी ले सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे छोटा वाला लिया है। और पहले मैं नीचे से स्टार्ट कर रही हूँ। नीचे जिस तरह से हम star nozzle से रोज़ बनाते हैं, जस्ट उसको एक बार ही घुमा के छोड़ना है। पहला वाला हमें थोड़ा बड़ा रखना है, सेकंड वाला हमें मीडियम रखना है, थर्ड वाला हमें एकदम स्मॉल रखना है, ठीक है। मतलब लार्ज, मीडियम, स्मॉल, ठीक है। थोड़ा बड़ा रखना है स्टार्टिंग में, फिर उससे थोड़ा सा कम रखना है, फिर उससे और थोड़ा सा कम रखना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जिस तरफ से हमने तीन पैटर्न को बनाया था, लार्ज, मीडियम, स्मॉल, उसके उल्टे तरफ से फिर हम एक ही बार, जस्ट वन टाइम एक ही बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। फिर हम इसी प्रोसेस को पूरे केक में रिपीट करते जाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो डिज़ाइन है नीचे वाला जो मुझे करना था वो हो गया। आपको मैं एक बता देती हूँ, जो डिज़ाइन मैं अभी इस केक के ऊपर क्रिएट कर रही हूँ ना चारों तरफ से, वही सेम डिज़ाइन आप किसी भी वेडिंग केक में अगर बनाएंगे ना, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगेगा, क्योंकि इससे ना एक रॉयल लुक आता है, बहुत ही ट्रेडिशनल एक लुक आता है। तो ये बहुत ही अच्छा एक डिज़ाइन है, मैं क्या बताऊँ, आप लोग देख लीजिए। इसके बाद मैंने क्या है, ऊपर में डिज़ाइन करने के लिए जस्ट एक पाइपिंग बैग को छोटा सा कट लगा लिया है पाइपिंग बैग में, और उसके बाद इस तरह से हमें हाफ सी बनाना है उल्टा। तो इस तरह से हम टू टाइम, मतलब दो बार हम सेम प्रोसेस को रिपीट करके उल्टा सी करते जाएंगे डबल लेयर में। ये देखिए चारों तरफ से हमें कवर कर देना है अच्छे से। उसके बाद फिर से सेम nozzle लेके हम जस्ट हम एक डिज़ाइन क्रिएट करेंगे केक के ऊपर वाले हिस्से में। थोड़ा सा हाथ को ऊपर की तरफ उठाते हुए फिर नीचे की तरफ हम लाएंगे, फिर ऊपर की तरफ लेके फिर नीचे की तरफ लेना है। इस तरह से एक हाइट आ जाएगा एक जगह पे और नीचे थोड़ा सा डाउन जैसा लगेगा, एक डिज़ाइन ऑटोमेटिक क्लियर क्रिएट हो जाएगा। ये देखिए ऐसा वाला। फिर हम क्या करेंगे, जो सी हमने बनाया है ठीक दो सी के बीच में जो गैप रह गया है उसको हम कवर करेंगे। तो नीचे से पकड़ के नोज़ल को ऊपर की तरफ लेते जाना है। नीचे थोड़ा सा प्रेशर क्रिएट करके ऊपर हमें प्रेशर को एकदम आ, मतलब प्रेशर को बंद कर देना है, जस्ट सीधा उसको ऊपर की तरफ उठाना है। तो ये वाला नीचे वाला जो डिज़ाइन है वो क्रिएट हो जाएगा। जस्ट ऊपर मैं अभी क्या कर रही हूँ, सेम उसी प्रोसेस में जो मैंने दोनों सी के बीच का गैपिंग मैंने भरा था जो डिज़ाइन करके सेम नोज़ल को यूज़ करके जस्ट उसी तरह से अभी ऊपर में भी मैं कर रही हूँ। ऊपर में नेसेसरी नहीं है बिल्कुल भी, आप चाहे तो उस तरह से जस्ट केक को ऐसे ही छोड़ सकते हैं, एक रेडीमेड फ्लावर ऐड करके उस बीच में ऐड करके रख सकते हैं, या फिर आप इस तरह से व्हिप्ड क्रीम का फ्लावर भी बना सकते हैं। फिर बना के व्हिप्ड क्रीम का फ्लावर आप केक के ऊपर जो बीच में बनाया था उसके अंदर आप रख दें, ठीक है। ये सारे फ्लावर की वीडियोस मैंने एक वीडियो में ऑलरेडी दो वीडियोस बना चुकी हूँ, उसको जाके आप चेक करें। तो इस तरह की कुछ भी फ्लावर आप इसमें ऐड करें। तो इसलिए मैंने बस बीच में ऐसे ही आप लोगों को दिखाने के लिए, अगर फ्लावर ऐड नहीं कर रहे हैं तो उस तरह से क्रिएट करके भी छोड़ सकते हैं। और उसमें आप चाहे तो कुछ भी रेडीमेड फ्लावर या फिर दो तीन बीच में तीन रोज़ को ऐड करके जो व्हिप्ड क्रीम से रोज़ बनते हैं उसको ऐड करके भी बना सकते हैं। और फिर कुछ पत्ते ऐड कर दे आप। देखिए नीचे वाला जो डिज़ाइन है कितना अच्छा आया है। इस तरह से कुछ पर्ल्स को भी ऐड कर दे, अगर आप करना चाहे तो गोल्डन हो या सिल्वर कुछ भी, लेकिन वाइट वाला ज़्यादा बेटर रहता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे दिखते हैं इसमें। ये देखिए मेरा केक Star nozzle से बिल्कुल नया डिज़ाइन मैंने आप लोगों के लिए क्रिएट करके दिया है। आप ये वेडिंग केक में भी ट्राई करें, बेस्ट रहेगा। और ऐसे भी नॉर्मल केक में ट्राई करें तो कस्टमर तो बहुत ही ज़्यादा खुश रह जाएंगे, उनको नया कुछ नया हटके मार्केट में जो अवेलेबल होता है हर टाइम उससे हटके आप मतलब उनको मिलेगा, तो वो बहुत खुश हो जाएंगे। I hope ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।